हेलो एवरीवन, आज है तेईस मई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Jio Financial Services के बारे में। आज एकदम से एक झटके में एक बड़ी तेज़ी की तरफ जाता ये नज़र आ रहा है। चार परसेंट की रफ्तार इसने दिखाई है, जबकि मॉर्निंग में तेज़ी नहीं थी। मॉर्निंग में तीन सौ साठ रुपये से भी नीचे था, लेकिन अभी एकदम से एक बाइंग इंटरेस्ट कह लो कि यहाँ पर जनरेट होता नजर आ रहा है। कुछ तो पर्दे के पीछे यहाँ पर पक रहा है, जिसके चलते इतनी बड़ी तेज़ी जो कि देखने को मिल रही है इंट्राडे में। बात करेंगे वीडियो में इसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो तीन सौ सत्तर रुपये का शेयर है और चार परसेंट की तेज़ी, और जस्ट अभी तेज़ी आ रही है, जस्ट अभी तेज़ी आई है। और एक्चुअली में देखा जाए तो पिछले एक महीने से ये लगातार गिर रहा था और तेज़ी दिखाई थी एक दिन में, फिर बहुत ही साइलेंटली ये मूव कर रहा था। और ऐसा नहीं कि जब तेज़ी है तब मैं बात कर रहा हूँ। अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो शायद हफ्ते में दो वीडियो मेरे जियो फाइनेंशियल्स के ऊपर होते हैं, जहाँ पर मैं एक ही चीज़ कहता हूँ, बने रहो यहाँ पर, बेचने की गलती मत करना। जब भी गिरावट आए खरीदारी के मौके आपको यहाँ पर ढूंढने चाहिए, हर डिक्लाइन पर ऐड करने के मौके ढूंढने चाहिए। जिस दिन खबर आएगी इनके इंश्योरेंस के लाइसेंस को मिलने की, म्यूचुअल फंड के लाइसेंस को मिलने की, एक ही दिन में ये दस परसेंट मतलब दस से पंद्रह परसेंट भाग जाएगा। और आज की जो तेज़ी है अभी तक तो कोई खबर नहीं आई है कि तेज़ी क्यों आ रही है। शायद हो सकता है कि पर्दे के पीछे किसी को पता चल गया होगा कि शायद कुछ ना कुछ बड़ी अपडेट यहाँ पर निकल कर आने वाली है और एकदम से बाइंग इंटरेस्ट देखने को मिल गया। सेम चीज़ अगर आप देखोगे तो रतन इंडिया पावर, जो छोटी सी पावर कंपनी, अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो अभी अभी मैंने इसके ऊपर भी वीडियो बनाया था कि रिजल्ट्स तो इस, उससे कल आए थे, ठीक है, और बहुत अच्छा प्रॉफिट करा था इन्होंने, काफ़ी बढ़िया प्रॉफिट करा था यहाँ पर। और यहाँ पर आप देखोगे तो ऑलरेडी उसके चलते एक तेज़ी देखने को मिल रही थी वहाँ पर, मतलब साठ परसेंट तो भाग चुका है ये नतीजे से पहले ही। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखोगे आज तो जियो फाइनेंशियल में एक बड़ी रफ्तार आई, क्योंकि जस्ट अभी एक छोटी सी खबर आई है कि बी एस सी हंड्रेड में इसको जगह मिल सकती है। बी एस सी जगह में, सॉरी, बी एस सी हंड्रेड में इनकी एंट्री हो सकती है। और जाहिर सी बात है ये खबरें अच्छी होती है और एक पैसिव इनफ्लो स्टार्ट होता है। मैं पहले ही बोल चुका हूँ कि बहुत जल्दी आपको यहाँ पर बड़ी-बड़ी खबरें देखने को मिलेगी। पहले हमने इसको अलग-अलग इंडेक्स से हटने की खबर सुनी और गिरावट आई, और बाद में एक बहुत बड़ी तेज़ी भी देखी जब अलग-अलग खबर आई कि म्यूचुअल फंड को लग, मतलब म्यूचुअल फंड में एंट्री कर रहा है, ब्रोकिंग में एंट्री कर रहे हैं, ये तेज़ी आई। और आज जैसे ही दोबारा खबर आई कि बी एस सी हंड्रेड में इसकी पोजीशन हो सकती है, इवन इससे पहले भी खबर थी कि निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में भी ये शामिल हो सकता है, तो यहाँ पर ये बड़ी बात होगी, यहाँ पर ये बड़ी बात होगी। और इतना ही नहीं, विदेशी निवेश के लिए भी शेयरधारकों से मंजूरी अभी मांगने वाला है जियो। तो ये बड़ी बात होने वाली है कि भाई साहब आने वाले टाइम में जियो किस किस दिशा में जाने वाला है। लॉन्ग टर्म का आउटलुक मुझे इसका अच्छा ही लगता है, मुझे कभी भी इसका आउटलुक ख़राब लगा नहीं। आज अगर आप वॉल्यूम देखोगे तो तकरीबन दो करोड़ के आसपास के शेयर ट्रेड होते नजर आए, और ये जो खबर आई है उसके बाद बड़े वॉल्यूम्स आपको और ज़्यादा यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। कंपनी आप देखो तो तीन सौ पचानवे रुपये के आसपास का हाई बना था, दो सौ दो रुपये का लो, लो भी बना था, और दो लाख पैंतीस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है।
इतना ही नहीं, according to money control user hundred percent लोग कह रहे हैं खरीदारी करो, 100% लोग यहाँ पर खरीदारी की बात कर रहे हैं। और रिजल्ट्स हालांकि उतने अच्छे नहीं हैं, एवरेज मैं कहूँगा इसको, लेकिन लेकिन हमें ये भी समझना होगा कि इसकी जो लिस्टिंग है वो रीसेंट लिस्टिंग है और अभी इनके बिजनेस ठीक ठाक खुले भी नहीं हैं। कई सारे बिजनेस इनके पाइपलाइन में है, चाहे वो इंश्योरेंस का हो, म्यूचुअल फंड का हो, ब्रोकिंग का हो, वेल्थ मैनेजमेंट का हो, क्रेडिट कार्ड का हो, बहुत सारे बिजनेस पाइपलाइन में है। इवन जो इनका लोन वाला सेगमेंट भी है, वहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो कंपनी अभी छोटे टिकट वाले लोन बांट रही है, लेकिन आने वाले टाइम में कंपनी जो है वो होम लोन तक बांटती हुई नजर आने वाली है। और ये सारी खबरें हैं, जब ये चीज़ें एग्जीक्यूट होती नजर आएगी आपको रेवेन्यू प्रॉफिट्स इनका बढ़ता नजर आएगा और चीज़ें बेहतर होती भी यहाँ पर नजर आएगी। फाइनेंशियल जैसे कि हम देखें यहाँ पर तो लास्ट क्वार्टर के नंबर ठीक ठाक थे, चार सौ पचानवे करोड़ का रेवेन्यू था, तीन सौ दस करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था, जो कि एवरेज में कहूँगा इसको। लेकिन उम्मीद करते हैं कि जैसे जैसे इनके बिजनेस खुलते नजर आएंगे आपको तेज़ी भी देखने को यहाँ पर मिलती रहेगी। और कंपनी का वैल्यूएशन अगर आप देखो तो 140 का पी है, सेक्टर पी इसका 17 के करीब का देखने को मिल रहा है। और उम्मीद करते हैं कि तेज़ी आएगी तो पी भी इसका एडजस्टेड होगा, थोड़ा बढ़ता नजर आएगा आपको यहाँ पर। लेकिन साथ में ये भी है कि अगर आने वाले टाइम में कंपनी के नंबर्स में बढ़ोतरी होती नजर आएगी, जो कि एक्सपेक्टेड रहेगा जब इनके बिजनेस ओपन अप होंगे, तब ये पी भी एडजस्ट होता नजर आएगा। अगर आप शेयर होल्डिंग के बारे में देखें तो प्रमोटर की होल्डिंग 47.12% है। यहाँ पर जो खरीदारी कर रहे हैं वो प्रमोटर कर रहा है और रिटेल और अदर्स कर रहे हैं। इंस्टीट्यूशन लगातार बेच रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है कि अभी इनकी जो बिकवाली है वो कहीं ना कहीं थमनी चाहिए। और अगर इनको किसी भी इंडेक्स में जगह मिल जाती है, चाहे वो निफ्टी नेक्स्ट 50 हो या फिर चाहे वो बी एस सी 100 हो, अगर जगह मिल जाती है तो एक पैसिव इनफ्लो स्टार्ट हो सकता है, जिसके चलते हम कह सकते हैं कि तेज़ी पॉसिबल यहाँ पर हो सकती है, हो सकती है पॉसिबल तेज़ी यहाँ पर। और अगर आप इनके कंपनी के बिजनेस की तरफ चले तो कई सारे बिजनेस है, इंश्योरेंस का बिजनेस कह लो, पे, पेमेंट्स बैंक भी है, जियो पेमेंट बैंक है, इनका खुद का पेमेंट बैंक है, ठीक है, पेमेंट सोल्यूशन प्रोवाइड करवाते हैं ये। इंश्योरेंस प्लान तो डेफिनेटली इनका फ्यूचर में बहुत बड़े पैमाने पर मैं मानता हूं कि रोल आउट होता नज़र आने वाला है। और सबसे बड़ी बात इस कंपनी की ये है कि भैया ट्रस्ट लोगों का है। जनरली होता ही है कि अगर कोई नई इंश्योरेंस कंपनी मार्क जब बाज़ार में आती है तो लोग उतना जल्दी उसके ऊपर ट्रस्ट नहीं कर पाते हैं, लेकिन जियो के साथ वो प्रॉब्लम नहीं है। सालों पुरानी कंपनी है, रिलायंस का भरोसा भी है, तो कहीं ना कहीं ट्रस्ट फैक्टर यहाँ पर ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएगा। और रीच इनकी बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी इनकी रीच है। अगर ये अपने खुद की माई जियो ऐप पर भी अपना इंश्योरेंस का एक टैब दे देंगे, कई सारे लोग वहीं से आ जाएंगे। डिजिट अगर हम बैंकिंग की बात करें, यूपीआई पेमेंट्स वगैरह की बात करें, म्यूचुअल फंड्स वगैरह की बात करें, यहाँ पर आने वाले टाइम में ब्रोकिंग बिजनेस भी इनका होने वाला है, ठीक है, सब कुछ एक ही रूफ में होगा। और मैं पहले भी बोल चुका हूँ मैं कि मैं इसको 5 या 6 साल के लिए कंसिडर कर रहा हूँ। रीज़न ये है कि आने वाले सालों में तीन चार साल बाद जब ये बिज़नेस अभी इनके जो पाइपलाइन में है, कल वो बड़े बन जाएंगे वो सारे बिज़नेस, तो कहीं ना कहीं ये पॉसिबिलिटीज़ यहाँ पर ज़रूर रहने वाली है कि जब वो बड़े बन जाएंगे तो एक डीमर्ज भी आपको देखने को मिलेगा। और जब डीमर्ज होगा तो जाहिर सी बात है बोनस शेयर वगैरह वो तो हर कोई जानता ही है, तो वो सारी चीज़ें होगी यहाँ पर। टाइम लगेगा लेकिन आपको वेट करना पड़ेगा। और तब तक अभी तो भैया खबरें शुरू भी नहीं हुई। अभी एक खबर आई कि भैया बी एस ई 100 में इसको जगह मिल सकती है, पाँच परसेंट की तेज़ी दिखा दी इसने, वो भी पॉसिबिलिटीज़, ठीक है कि बी एस ई 100 में पॉसिबिलिटीज़ है कि इनको जगह मिल सकती है, पाँच परसेंट की तेज़ी। अगर खबर आ गई कि इनको इंश्योरेंस का लाइसेंस मिल चुका है, अगर खबर आ गई कि इनको म्यूचुअल फंड का लाइसेंस मिल चुका है, तो तब तेज़ी पाँच परसेंट की नहीं होगी, तब तेज़ी दस बारह परसेंट की होगी, मिनिमम दस बारह परसेंट की तेज़ी होगी। बस ये है कि उस खबर का इंतज़ार है। हालांकि पाँच परसेंट की तेज़ी थी ज़रूर अभी तक, मतलब चार परसेंट से भी कम की है, लेकिन अगेन मैं कहूँगा कि लॉन्ग टर्म के लिए मैं इसको प्रीफर कर रहा हूँ। जब भी गिरावट आएगी बाय ऑन डिप्स का जो अप्रोच है आपको यहाँ पर ऑन ही रहेगा और लॉन्ग टर्म के लिहाज से मुझे बुरा नहीं लगता है। और अगर आप ग्राफ ऑब्जर्व कर रहे हो तो तेज़ी आने के बाद बीच बीच में अगर गिरावट ये दिखाएगा भी तो भी मुझे लगता है कि ऐड करने के मौके बनेंगे, बेचने के मौके तो यहाँ पर नहीं बन रहे हैं, क्योंकि मैं अज्यूम करके चल रहा हूँ कि अगले महीने अगर हम देखें तो वर्ल्ड कप स्टार्ट हो रहा है। वर्ल्ड कप के दौरान शायद इनको म्यूचुअल फंड्स का लाइसेंस हो या फिर म्यूचुअल फंड का सॉरी इंश्योरेंस का लाइसेंस हो, उसकी अगर खबर आती है मिलने की तो वर्ल्ड कप के दौरान ही बहुत बड़े पैमाने पर मार्केटिंग कैंपेन लॉन्च कर सकती है ये कंपनी। तो देखते हैं क्या होगा ओवरऑल। मैं इतना ही कहूँगा, है तो होल्ड करो। फ्रेश बैंक के जहाँ तक बात है, बाय ऑन डिप्स के अप्रोच के साथ यहाँ पर चल सकते हो। खबरों का बाजार यहाँ पर गर्म होने वाला है, ठीक है। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ और अगेन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है ये। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आए हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Jio Financial Services के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.